Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. आज जो है हम लोग अफबाऊ प्रिंसिपल पढ़ने वाले हैं, अफबाऊ का नियम जो है पढ़ने वाले हैं केमिस्ट्री में। और आज की इस वीडियो में हम लोग बेहतरीन ढंग से जानेंगे कि अफबाऊ का नियम क्या है या अफबाऊ प्रिंसिपल क्या है, है ना। बेहतरीन ढंग से समझेंगे, बस लास्ट तक बने रहिएगा। आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, इसमें हम लोग अफबाऊ प्रिंसिपल को सीखेंगे और साथ ही जो है अफबाऊ नियम के द्वारा कैसे जो है इलेक्ट्रिक कॉन्फ़िगरेशन किसी भी चीज़ का लिखते हैं, इसको भी हम लोग आज की वीडियो में समझने वाले हैं। सबसे पहले अफबाऊ का नियम क्या है इसको समझ लीजिए, है ना। अफबाऊ का नियम जो है यह एक तरह से आप ये जो पहली बार जो अफबाऊ का नियम आया, यह इसका एक आ, आप समझ सकते हैं एक फ्रेज है, एक मुहावरा है, इसको बोलते हैं अफबाऊ प्रिंजिप, है ना। अफबाऊ प्रिंजिप, है ना। अफबाऊ प्रिंजिप जो है यह एक जर्मन मुहावरा है। क्या है? यह एक जर्मन मुहावरा है और यहीं से इसी जर्मन मुहावरा से जो है आपका अफबाऊ नियम का या अफबाऊ प्रिंसिपल या अफबाऊ प्रिंसिप, है ना, अफबाऊ प्रिंसिपल का जो है आगाज होता है। अफबाऊ एक जर्मन वर्ड है, है ना, और इसका अर्थ होता है एक एक करके जोड़ने का सिद्धांत। अफबाऊ प्रिंसिप से क्या आया? अफबाऊ लॉ आया या अफबाऊ प्रिंसिपल कह सकते हैं। और इस अफबाऊ प्रिंसिपल का, इसका अफबाऊ का अर्थ क्या हो गया? इसका अर्थ हो गया एक एक करके जोड़ने का सिद्धांत, है ना, एक एक करके, एक एक करके जोड़ने का सिद्धांत या जोड़ने का नियम, एक एक करके जोड़ने का नियम। जब अभी हम आपको अफबाऊ प्रिंसिपल, अफबाऊ नियम के द्वारा किसी भी एलिमेंट का जब हम आपको कॉन्फ़िगरेशन लिखना सिखाएंगे तो उसमें आप देखिएगा कि बिना जोड़े जो है आप इसको नहीं लिख पाइएगा, मतलब कि आपको एक एक करके जोड़ना पड़ेगा और उसके बाद एडजस्ट करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम है, है ना, जैसे मान लीजिए लिथियम है तो लिथियम का जो एटॉमिक नंबर है वह कितना होता है? थ्री होता है। अब आप थ्री को जब एडजस्ट कीजिएगा, इसको जब लिखिएगा लिथियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेंस, कॉन्फ़िगरेशन, है ना, या आप कह सकते हैं, आ, उसका जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो लिथियम का क्या होगा? One S two two S one ये होता है। तो अब यह जो है अब, अब आपने लिथियम को वन एस टू, अब इसके बाद यहाँ पर क्या लिखेंगे तो यह इससे डिसाइड होगा कि इसका एटॉमिक नंबर कितना है, तीन है। तो यहाँ दो, दो इलेक्ट्रॉन और एक, एक और चाहिए, तब यहाँ पर जो है ये तीन इलेक्ट्रॉन पूरा हो जाएगा। तो लिथियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है one S two two S one होगा। जैसे मान लीजिए कार्बन सिक्स है, है ना, इसको लिखना है आपको, तो क्या होगा? One S two two S two two P. अब यहाँ पर आप जोड़िएगा, एक एक करके जोड़िएगा, यही जो है आपका एक एक करके जोड़ने का नियम, अफबाऊ करना, अफबाऊ प्रिंसिपल या अफबाऊ नियम जो कह सकते हैं, या अफबाऊ प्रिंसिप जो एक जर्मन मुहावरा था इससे बना है, तो इसका अर्थ होता है एक एक करके जोड़ना। अब यहाँ पर आपको सिक्स पुराना है चूंकि कार्बन में, तो यहाँ दो दो चार ही पूरा। अब आपको छह इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो दो चार, और यहाँ पर आप दो लिख दीजिएगा, one S two two S two two P six. यहाँ पर जो आपने टू लिखा मित्र, यह कैसे लिखा? यह आपने टू इस तरह से लिखा कि यहाँ कार्बन की एटॉमिक नंबर सिक्स है और हमको यहाँ सारा इलेक्ट्रॉन जोड़ करके सिक्स आना चाहिए। तो आपने एक एक करके जोड़ना शुरू किया, टू टू फोर और सिक्स में फोर को बढ़ाया, यहाँ टू डाल दिया, two two four two six, one S two, two S two, two P two. यह जो है कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगरेशन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया। तो इस तरह से जो है आप किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हैं। तो इस तरह से एक एक करके जोड़ने की जो सिस्टम थी या एक एक करके जोड़ने का जो आप कह सकते हैं जो एक ट्रेडिशन है, एक परंपरा है जोड़ करके लिखने का, इसी को नाम क्या दिया गया, अफबाऊ प्रिंसिप, जो एक जर्मन मुहावरा था, इसी से अफबाऊ प्रिंसिपल आया और इस तरह से जो है एक एक करके जोड़ना का नियम जो है इसको कहा गया। और इसी तरह जोड़ जोड़ के हम आज भी किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा अफबाऊ का मतलब क्या है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अफबाऊ एक जर्मन शब्द है। अफबाऊ क्या है? एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है? बनना। बनना मतलब, बनना मतलब क्या? बनाना किसी चीज का, जैसे कुछ लिखना या किसी चीज को बनाना, वो क्या हो गया? तो वह जो है अफबाऊ एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ है बनना। परमाणु में कक्षक मतलब कक्षा जो होता है, कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं। आप जानते हैं परमाणु में कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए, है ना, बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं। बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होने का मतलब क्या है, यहां पर समझिएगा। ये जो लिखा हुआ है बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं, इसका मतलब है बढ़ते क्रम मतलब पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा, है ना, ये हुआ बढ़ते क्रम मतलब कि। और घटते क्रम क्या हुआ, पहले बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा। आरोही क्रम बढ़ते क्रम मतलब छोटा से बड़ा की ओर, पहले ये भरेगा फिर ये भरेगा फिर ये भरेगा फिर ये भरेगा। तो यहां जैसे हमने कार्बन का लिखा, पहले वन एस टू को फुल किया, फिर टू एस टू को, फिर टू पी टू को, मतलब नीचे से एक तरफ से भरते जाना, यह जो है क्या हुआ, परमाणु में कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं। पहले एक कक्षा भरेगी, फिर अगला भरेगा, फिर अगला भरेगा, फिर अगला भरेगा, इस तरह से कक्षाएं भरती जाएंगी और वह लिखाता जाएगा। ऐसा नहीं होगा, जैसे इसको एक उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक पंक्ति में बहुत लोग खाना खाने के लिए बैठे हुए हैं, तो पहली जो है आप जो जब आप भोजन चलाना शुरू करेंगे, खाना परोसना शुरू करेंगे, तो सबसे पहले जो पहला व्यक्ति है उसको भरपेट खिलाएंगे, फिर दूसरा को खिलाएंगे, फिर तीसरा खिलाएंगे। मतलब कि ऐसा नहीं कि उसको भी दे दिया, इसको भी दे दिया, इसको भी दे दिया, इस तरह से नहीं होता है, है ना। अफबाऊ नियम में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जो है अपनी कक्षाओं में जो भरी होती है, पहले जो है सबसे पहले जो कक्षा है उसको फुल कीजिए, फिर दूसरा फुल कीजिए, फिर तीसरा फुल कीजिए, फिर चौथा फुल कीजिए, ऐसे चलता है। तो इसका कहने का मतलब ये है, अफबाऊ एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ है बनना। परमाणु में कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं। दूसरा देखिए क्या है, अफबाऊ जर्मन भाषा का एक शब्द है। जान ही रहे हैं अफबाऊ क्या है, जर्मन भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ है क्रमानुसार।
रचना करना, क्रमानुसार रचना करना, मतलब क्रम के अनुसार रचना होता जाएगा, एक एक करके जो है वो रचनाएं होती जाएंगी। ये कुल मिलाकर के यह जो है इंगित कर रहा है उसी तरफ कि आप जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो वह एक तरफ से है ना क्रम अनुसार रचना करते हैं। जैसे यहाँ हमको सिक्स पुराना था, पहले हमने वन एस टू लिखा, फिर टू एस टू लिखा, फिर टू पी टू लिखा, इस तरह से जो है आप एडजस्ट करते हैं, वह क्रम अनुसार रचना करता है या क्रमानुसार रचना जो है इसमें चलती है। तीसरा पॉइंट है, वास्तव में यह नियम किसी परमाणु के विभिन्न कक्षकों में इलेक्ट्रॉन के भरने के क्रम को निर्धारित करता है। आ गया जगह पर, जहां आना था वहां पर आ गया, है ना। क्या बोल दिया कि वास्तव में यह नियम जो क्रमानुसार करना या परमाणु में कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित करना, यह सब लंबी लंबी भाषाएं हैं। इन सभी सौ बातों की एक बात यह है मित्र कि वास्तव में जो यह अफबाऊ का नियम है यह किसी परमाणु के विभिन्न कक्षा में इलेक्ट्रॉन के भरने के क्रम को निर्धारित करता है। आप उसमें जब इलेक्ट्रॉन भरेंगे उसकी कक्षा में तो उसका क्रम किस तरह से निर्धारित होगा यह डिसाइड करता है कौन, अफबाऊ का नियम। आप उसमें किस क्रम से इलेक्ट्रॉन भरेंगे इस चीज का जो आपको एक मार्गदर्शन देगा, या कह सकते हैं उसको जो है एक तरह से आप कह सकते हैं कि भरने का जो निर्धारित करने की क्षमता देगी वह देगी यह अफबाऊ का नियम। आप जानते हैं कि कक्षाएं जो है एस, पी, डी और एफ, इस तरह की चार कक्षाएं होती है, है ना, एस पी डी एफ। अब जो एस है इसमें आपका जानते ही हैं एस में दो इलेक्ट्रॉन होता है, है ना, अब पी में जो है छः, डी में टेन और एफ में फोर्टीन इलेक्ट्रॉन तक होता है, है ना, दो, छः, दस और चौदह। यह जो है आपका एस पी डी एफ। अब यहाँ पर देखिए पी में जो है इसमें एक, एक जो है बॉक्स बना होता है और पी में जो है तीन बॉक्स बना होता है। देखिए इस तरह से जो है इसमें बना हुआ होता है। डी में जो है आपका पांच बॉक्स बना होता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। और जो एफ में है इसमें आपका फोर्टी जो है सेवन बॉक्स बना होता है, one two three four five six seven. देखिए एस में दो, दो जब होता है तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन डाला जाएगा वह एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज। फिर पी में छः होता है, इसमें भी एक क्लॉकवाइज, एक एंटी क्लॉकवाइज, एक क्लॉकवाइज और जो है एक एंटी क्लॉक, पहले एक एक डाल दिया जाता है। इस तरह से जो है करके लिखेंगे आप। इसमें दो इलेक्ट्रॉन, ये तो हमने लिख ही दिया है, इसमें छः है, इसमें टेन है, तो ऐसा ही जो है इसमें भी आपका इलेक्ट्रॉन जो है इस तरह से भरा हुआ होता है और इस तरह जो है इसको दर्शा सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा ही जो है सब में आप बनाते जाएंगे तो इस तरह से आपको ये समझ में आ जाएगा कि किस जो है किस सब ग्रुप में जो है कितना जो है इलेक्ट्रॉन होता है। तो एस में टू, पी में सिक्स, डी में टेन और एफ में चौदह, इस तरह से जो है इलेक्ट्रॉन होता है। और इसकी कक्षाएं यहाँ एक बॉक्स, यहाँ तीन बॉक्स, यहाँ जो है आपका पांच बॉक्स और यहाँ सेवन बॉक्स होता है। और प्रत्येक बॉक्स में टू टू इलेक्ट्रॉन जो है होते हैं। इस तरह से आपका जो है छह इलेक्ट्रॉन। तो यह जो है प्रत्येक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरने की क्रम को निर्धारित करता है अफबाऊ नियम। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षकों में ऊर्जा स्तर के बढ़ते क्रम में प्रवेश करते हैं। आ गया, ऊर्जा स्तर के बढ़ते क्रम में प्रवेश करता है। इसको समझिएगा, बढ़ते क्रम में प्रवेश करने का मतलब क्या है कि पहले जो कक्षा है उसको पूरा भरिए, उसके बाद वाला को पूरा भरिए, उसके बाद वाला को पूरा भरिए। इस तरह से जो है यह बढ़ते क्रम में प्रवेश करता है। जैसे मान लीजिए हम एक उदाहरण के लिए लेते हैं, किसी भी एलिमेंट को ले लेते हैं, जैसे नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को लिखिएगा वन, नाइट्रोजन सेवन होता है, one S two, two S two, two P कितना होगा। देखिए पहले आपने जो पहली कक्षा था इसको पूरा फुलफिल कर दिया, दूसरे को पूरा भर दिया, अब तीसरे को जो है भरना है तो दो दो चार इलेक्ट्रॉन है ना, यहाँ दो एस पी, एस पे दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ एस पे चार इलेक्ट्रॉन पूरा हो गया, हमको चाहिए सेवन, अब यहाँ हम थ्री डाल देंगे तो तीन दो पाँच दो सात इलेक्ट्रॉन पूरा हो गया। मतलब कि यह एक तरफ से पूरा होता जा रहा है। पहले जो है आपका ये जो पहला था ये पूरा भर गया, एस में दो इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकता है, दो पूरा कर दिए, फिर एस में दो इलेक्ट्रॉन पूरा हो सकता है, फिर दो पूरा कर दिए, फिर पी में ती, पी में मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन तो हो सकता है, तो जब यहाँ दोनों पूरा हो गया तब पी में जो है तीन इलेक्ट्रॉन दिए। इस तरह करके जब पी पूरा भर जाएगा, है ना, जैसे मान लीजिए हम बात कर लेते हैं सोडियम का, खैर अभी हम इसको लिखेंगे, अभी आपको इसका, इसको लिखना सिखाएंगे तो उसमें हम अभी इसको बनाएंगे। तो यह जो है, है ना, इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षकों में ऊर्जा स्तर के बढ़ते क्रम में प्रवेश करता है। मतलब पहले जो है ऊर्जा स्तर पूरा भरेगा, फिर दूसरे में भरेगा, फिर तीसरे में भरेगा, फिर चौथे में भरेगा, इस तरह करके जो है ये चलता जाएगा, है ना। जैसे मान लीजिए कि हमारे यहाँ जो सत्य-, सत्यनारायण प्रभु का पूजा पाठ होता है तो उसमें जो प्रसाद मिलता है तो पहले हम लोग क्या बोलते हैं, पहले बच्चा को दो, क्योंकि जैसे ही आपके घर में पूजा आरंभ होगा, आपने देखा होगा, ये हमने भी देखा है गाँव घर में कि क्या होते हैं, बच्चे बहुत सारा जमा हो जाते हैं, है ना, बहुत जमा हो जाते हैं, उनको किसी पूजा पाठ से मतलब नहीं है, उसको ये मतलब है कि आरती कब हुआ और अब प्रसाद कब मिलेगा। तो हम लोग कहते हैं कि पहले बच्चे को पूरा दे दो, मतलब कि बच्चा जब पूरा बच्चों में प्रसाद वितरित हो गया तब बड़ों को देना है। यह जो है इसी तरीका, इसी चीज़ को फॉलो करता है। या यह भी समझ सकते हैं कि पंक्ति में अगर खाना खाने बैठा है तो एक आदमी को पहले पूरा खिलाओ, फिर जो है या बच्चे को पहले खिलाओ, फिर बड़े को खिलाओ, फिर उससे बड़े खिलाओ, फिर उससे बड़े को खिलाओ, इस तरह से जो है यह एडजस्ट होता है। तो यही चीज़ लिखा कि इस नियम के अनुसार एक इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षकों में ऊर्जा स्तर के बढ़ते क्रम में प्रवेश करता है, है ना। पहले जो सबसे छोटा है उसको, फिर उससे बड़ा को, फिर उससे बड़ा को, फिर उससे बड़ा को, ऐसे जो है ये चलता है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अर्थात इलेक्ट्रॉन पहले निम्न ऊर्जा, है ना, देखिए अर्थात इलेक्ट्रॉन जो है वो पहले निम्न ऊर्जा स्तर वाले कक्षक में प्रवेश करते हैं। पहले जो निम्न ऊर्जा स्तर का कक्षक है पहले उसमें प्रवेश करते हैं और उसके बाद जो है क्रमशः बढ़ते उच्च ऊर्जा स्तर वाली कक्षाओं में प्रवेश करते हैं। पहले निम्न ऊर्जा स्तर का जो कक्षा है उसको पूरी तरह से भर दिया जाएगा, फिर आगे बढ़ा जाएगा। जैसे यहीं पर हम लिखते हैं, जैसे मान लीजिए हम हाइड्रोजन की बात करते हैं, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है। अगर आप हाइड्रोजन को लिखिएगा तो क्या लिखिएगा, वन एस वन, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन होता है। ये यहाँ पर चूंकि हाइड्रोजन में एक ही होता है और एस की मैक्सिमम क्षमता है टू इलेक्ट्रॉन की। अब देखिए यहाँ हाइड्रोजन के बाद हीलियम ले लीजिए, हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है, यहाँ लिखिएगा तो वन एस टू, ये भर गया। अब एस भर गया, एस में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन होने चाहिए थे और जो है टू इलेक्ट्रॉन पूरा पूरी हो गया। अब एस पूरी तरह से भर गया, अब इसके बाद आगे वाले को भरो, है ना। ये निम्न स्तर का कक्षा था, ये पूरा भर गया। इसके बाद हाइड्रोजन, हीलियम, अब आ जाइए लिथियम पर, है ना, लिथियम थ्री होता है, इसको लिखिएगा वन एस टू। अब यहाँ पर एस का पूरा कक्षा भर दीजिए, फिर यहाँ पर क्या होगा टू एस वन। अब यहाँ पर एस में अधिकतम इलेक्ट्रॉन टू हो सकता था, लेकिन हमने ए वन क्यों दिया, क्योंकि हमको तीन की ही जरूरत है। अब ये वाला पूरा भर गया, उसके बाद इसमें आगे बढ़े। इसी तरह से मतलब कि पहले कहने का मतलब ये है, जो पहले उप कक्षाएं हैं, कक्षक जो पहले निम्न स्तर वाला है पहले उसको भरिए, उसके बाद जो उच्च स्तर की कक्षाएं तब उसको भरिए। इस तरह से करके चलिए, और यही आपका अफगा, अफबाऊ का नियम कहता है। लेकिन अब बात ये उठती है कि अगर हम इस तरह करेंगे, निम्न स्तर वाली कक्षा को पहले भरेंगे, फिर उससे हायर स्तर वाली कक्षा को भरेंगे, फिर उससे हायर स्तर वाली कक्षाओं को भरेंगे, ये अफबाऊ का नियम कहता है। लेकिन भरेंगे कैसे, अब उसको लिखना भी सिखा देते हैं कि हम जो है उसको किसी भी एलिमेंट का अगर हम लिखना चाहेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, आप जानते हैं कि अफबाऊ प्रिंसिपल जो है आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने में मदद करता है, उसी का ये नियम है। तो अब उसको लिखना कैसे है, हम यह भी आपको इस वीडियो में चर्चा कर देते हैं। बस थोड़ा सा हमको बोर्ड मिटाने दीजिए। चलिए अब हमारे साथ शुरू कीजिए, इसको लिखना कैसे है। तो सबसे पहले जो है लिखने का तरीका मित्र, वो मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको, बस आपको हमारे बोर्ड को देखना और समझना है। सबसे पहले जो है यहाँ सबसे ऊपर पे वन एस, दूसरा में लिखिए, यहाँ सिर्फ एक ही रहेगा, टू एस टू पी, दूसरा में दो लिखेंगे एस पी, जो आप जानते हैं एस पी डी एफ जो है ये उपकक्षाएं जो चलती है इसी में लिखना है। फिर यहाँ पर अगर आप थ्री लिखेंगे, है ना, ये थ्री एस थ्री पी और थ्री डी, इसको तीन बार जाने देना है, ठीक है। फिर चौथा में four S four P four D four F, ऐसा चलेगा, ठीक है। फिर पांचवा में आएंगे यहाँ, अब यहाँ से कमेगा four S sorry five S five, यहाँ जो है फाइव एस के बाद फाइव पी, है ना, यहाँ फाइव डी, और जो है यहाँ से अब घटेगा, अब यहाँ हो गया सिक्स एस सिक्स पी, ठीक है, और यहाँ जो है आपका सेवन एस। इस तरह से जो है आपको लिखना है। देखिए पहला में क्या है वन एस, दूसरा में टू एस टू पी, है ना, तीसरा में three S three P D, तीन बार, चौथा में four S four P four D, ऐसे करके चलना है। और ला छठा में जो है सिक्स, पांचवा में ये हो गया four S four P sorry five S five P five D और फाइव एफ। यहाँ पर जो है एक दो तीन चार, यहाँ फाइव एफ तक जाना है, five S five P five D और फाइव एफ तक जाना है, और चौथा में four S four P four D four F जो है इस तरह से चलना है, और इसको जो है इसी क्रम में एडजस्ट करते हुए चले जाना है।
तो इस तरह से जो है इसको लिख लेंगे। सबसे पहले जो है पहले में वन एस टू, दूसरे में दो घर लेंगे two S two, two P six, तीसरे में तीन लेंगे S S three S three P three D, चौथे में चार लेंगे four S two, four P four D four, four F fourteen, फिर यहाँ five S two, five P six, five D ten, five, ये जो है एक दो तीन चार, एक में एक घर, दो में दो घर, तीन में तीन घर, चार में चार घर और पाँच में भी चार घर और छः में तीन और सात में दो, इस तरह करके भी ले सकते हैं। या कोई कोई सर आपको बताएंगे इस तरह से भी one S two, two S two, three S two, four S two, five S two लिख लीजिए, फिर यहाँ भी छोड़िए और एक घर छोड़िए, फिर two P six, two three P, four P, five P, six P, seven P, मिला करके बात वही है, फिर इधर डी वाला लिख लीजिए, फिर एफ वाला, ऐसे भी वही बात है और ऐसे भी कोई बात नहीं, आपको जो पसंद आए आप वैसा कीजिए। इसके बाद क्या करना है, यह जब लिखा गया इसको कटते काटते चलना है। देखिए यहाँ से कैसे काटेंगे, एकदम सीधा डायगोनली जो है एकदम सीधा काटना है, डायरेक्ट एकदम, जरा सा भी कुछ नहीं करना है, आप एकदम सीधा इसको डायगोनली काटते चलिए, है ना, एकदम कुछ नहीं करना है और डायगोनली जो है इसको सिर्फ काटते जाना है, है ना, एकदम डायगोनल रूप में काटते चलिए, ठीक है। यह जो है इस तरह से कटता जाएगा और लास्ट में जो है यह इस तरह से कट जाएगा, ठीक है ना। ये अब आपका कट चुका है। अब देखिए चूंकि हमने क्या किया, सिर्फ डायगोनल जो है इसको लाइन खींचता गया खींचता गया और ये पूरा कटता चला गया। अब इसी से बनेगा आपका जो आगे आप अफबाऊ का ही नियम के अनुसार जो है कॉन्फ़िगरेशन लिखना चाहेंगे तो वह इस तरह से बनेगा। इसमें तीर का निशान ऐसे लगा दीजिए, यह सब जो है एरो ऐसा लगता चला जाएगा। अभी हम उसको करेंगे किस तरह लिखेंगे यह भी हम आपको बता देते हैं, इस तरह से हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ से जो है मित्र इस मेरे रेड वाले को पहचानिए, पकड़िएगा हम क्या कर रहे हैं, इस तरह से जो है इस तरह इस तरह करके बना देना है आपको इस तरह और इसमें मिला देना है, ठीक है ना। और तीर का निशान जो है ये ऐसा आ रहा है तो ऐसा ही चलता रहेगा, ऐसा ही चलता रहेगा बस। फिर यहाँ से आपको यहाँ से ऐसे ऐसे करके जो है इस वाले में मिला देना है ताकि आपको समझ में आ जाए कि हमको किस डायरेक्शन में चलना चाहिए। लोग क्या करते हैं इसमें कभी-कभी डायरेक्शन मिस्टेक हो जाता है ना, इसलिए जो है इस तीर के निशान का इस्तेमाल होता है ताकि आप देख करके समझ जाइए कि हमको कहाँ जाना है। फिर यहाँ से आप इसमें इन कीजिएगा, फिर यहाँ से आते जाइएगा, इसमें आइएगा, फिर यहाँ जो है आपको इस तरह से बना देना है ताकि आपको समझ में आ जाए कि आप कहाँ जो है इसके बाद इन कीजिएगा। इस तरह से तीर का निशान जो है चलता जाएगा और यह जो है आपका सिलसिला आगे बढ़ता जाएगा। फिर यहाँ से आप इसे आएंगे और फिर जो है इस तरह से ला करके इसमें मिला देनी है, ठीक है। फिर ये निशान यहाँ आएगा, आगे बढ़ेगा तीर, ये आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ेगा, आगे जाता जाएगा और यहाँ से आपको इसमें आना है। फिर जो है यहाँ इस, इस जगह से आपको लेना है और वही काम करनी है जो हम वहाँ पहले कर दिए थे, यहाँ पर के ला के इसको मिला देना है। फिर ये तीर का निशान ऐसा ही चलता जाएगा जैसा आ रहा है, यहाँ इस तरह से आएगा और ऐसे जाएगा, यहाँ से आएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा और फिर यहाँ से आपको मिला, मिला देना है इस तरह से करके, यहाँ पर। फिर जो है ये निशान ऐसे जाएगा, थोड़ा सा जो है हमारा सघन हो गया, थोड़ा और दूर दूर लिखना चाहिए था, फिर ये ऐसा बनता जाएगा, ऐसा जो है होता जाएगा ऐसा। और फिर यहाँ जब सेवन एस पर आएगा, फिर यहाँ से आपको इस तरह करके ले जाना है और ले जा करके यहाँ इसको इसके पूंछ में मिला देना है। फिर यह जो है, चूंकि हमने लाल रंग से इसलिए बना दिया इसको ताकि आपको समझ में आ जाए हम कहाँ से मिला रहे हैं, कहाँ से क्या कर रहे हैं, है ना, इस तरह से आता जाएगा। यह जो है आपका बन करके रेडी हो गया। कहीं कहीं पर जो है इसको घेर देता है, जैसे ये वन एस टू है तो इसको ऐसे घेर देगा, टू एस टू है तो इस पूरे को ऐसे घेर देगा, है ना। बुक में आप देखिए कहीं कहीं पर ये जो है थ्री एस टू को ऐसे घेर देगा। वो अपना मर्जी है, आपको जो जैसे करना है कर दीजिए, लेकिन नियम जो है वो ऐसा ही चलेगा। चलिए अब देखिए ये कैसे बनेगा। अब हम आपको इसके अफबाऊ प्रिंसिपल द्वारा जो है इसको हम किसी की, किसी भी एलिमेंट का लिख करके आपको दिखाते हैं। जैसे तो अब इसमें इस तरह गोल गोल करके आप पूरा भर सकते हैं, लेकिन चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए हमको एक एलिमेंट है, जैसे मान लीजिए हमको कैल्शियम का लिखना है, हम कुछ कुछ लिख के आपको बताते हैं। कैल्शियम सी ए, कैल्शियम का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी होता है, आपको कैल्शियम लिखना है। तो इसका जब कॉन्फ़िगरेशन लिखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ना, अफबाऊ के नियम द्वारा, तो कैल्शियम से सबसे पहले आप जानते हैं इसमें आपको एटॉमिक नंबर याद होनी चाहिए, फिर आपको लिखने में मदद मिलेगी, है ना। तो एटॉमिक नंबर जो कैल्शियम का कितना होता है, ट्वेंटी होता है, तो हमको ट्वेंटी बार लिखना है। तो शुरू करेंगे यहाँ से वन एस टू से, सबसे पहले लिख दीजिए वन एस टू, कोमा दीजिए यहाँ पर, ये कोमा दिया जाता है। अब आप आगे बढ़िएगा तो सबसे पहले यहाँ से देखिए तीर के निशान के अनुसार चलिएगा, ये तीर का निशान ऐसा बना हुआ है तो आपको ऐसे चलना है। सबसे पहले वन एस टू को लिया, फिर इस लाल लाइन पर आएंगे और ऐसे आ जाएंगे टू एस टू, तो यहाँ पर लिख देंगे हम टू एस टू। फिर यहाँ पर टू एस टू को क्रॉस करके आगे बढ़ेंगे और ये इस निशान को पकड़ेंगे हम, ये चला आया कहाँ पर two P six, one S two, two S two, यहाँ पर आ जाएगा टू पी सिक्स। साथ ही साथ आपको यह भी जोड़ते हुए चले चलना है कि एटॉमिक नंबर अगर 20 है तो यहाँ पर 20 इलेक्ट्रॉन पूरना चाहिए। दो दो छः, दो, दो दो चार और छः दस हुआ है, अभी बहुत बाकी है। तो one S two, two S two, two P six तक आ चुके थे हम, टू पी सिक्स लिख चुके हैं, इससे और आगे बढ़ेंगे, क्या हो गया थ्री एस टू, तो यहाँ पर लिख दीजिए थ्री एस टू, दस था और दो बारह हुआ। फिर यहाँ से आगे बढ़िए, ये लाइन को पकड़ते चलिए, पकड़ते चलिए, पकड़ते चलिए, आगे आते चलिए, यहाँ आ गया थ्री पी सिक्स, यहाँ पर लिख दीजिए थ्री पी सिक्स। अब देखिए कितना हुआ, दो दो चार छः चार दस, दो बारह छः अट्ठारह, अभी भी पूरा नहीं हुआ है। तो अभी हम कहाँ तक आए हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, इस तरह से जो है ये चलता रहेगा, है ना। अब आगे देखिए कहाँ तक आ गए हैं, दो दो चार छः चार दस, दो बारह छः अट्ठारह, हमको और दो चाहिए तो हम वन एस टू को लिए, टू एस टू होगी भी हो गया, फिर यहाँ से आगे बढ़ के यहाँ टू पी सिक्स, फिर जो है आपका थ्री एस टू हो गया, फिर यहाँ से ऐसे आगे थ्री पी सिक्स यहाँ हो गया, और थ्री पी सिक्स के बाद क्या है फोर एस टू, तो यहाँ पर आपको लिख देना है फोर एस टू। इस तरह से जो है आपका यह देखिए अब कितना इलेक्ट्रॉन हुआ, दो दो चार, छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह, दो बीस, बीस बीस हो गया। और आपको कितना कैल्शियम का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी होता है, तो वह जो है ट्वेंटी पर आपका बिल्कुल राइट हो गया। तो इस तरह करके अब जितना भी एलिमेंट का आप लिखना चाहेंगे आप आरानी आसानी से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। बशर्ते आपको ये पता होना चाहिए कि इसका नियम क्या है, और जो आपको ये बनाने का तरीका अगर आ गया तो आप 118 एलिमेंट जितना भी है आप सबका लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए एक दो और हम करवा देते हैं आपको। जैसे मान लीजिए आपका जिंक है, है ना, जिंक कितना पर होता है, तीस पर। तो हम अब जिंक को लिखते हैं और इसको थोड़ा मिटा देते हैं ताकि देखने में आपको आसानी हो, आपको डिस्टर्ब नहीं हो, थोड़ा आसान हो जाए। अब देखिए हम लिखते हैं जेड एन, है ना, ये तीस पर होता है, थर्टी पर। अब लिखना स्टार्ट कीजिए। आप सबसे पहले वन एस टू से चलिएगा, वन एस टू, ठीक है। फिर अब देखिए लिखना तो इसी को है, तो आप यहाँ बीस तक डायरेक्ट इसको भी लिख सकते हैं, या फिर लिखिए कोई बात नहीं, वन एस टू। फिर क्या हो गया, यहाँ से चले आते आए टू एस टू, यहाँ लिख दीजिए टू एस टू। यह जो टू एस टू है थोड़ा दूरी हो गया है, यहाँ पर टू थोड़ा सटा देते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये हो गया टू एस टू, है ना, one S two, two S two को ले लिए। अब यहाँ से आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, टू पी सिक्स, तो लिखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं, ये रहेगा टू पी सिक्स। फिर यहाँ से आगे बढ़ेंगे थ्री एस टू, यहाँ ले लीजिए थ्री एस टू। फिर यहाँ से चलते आइए, आगे बढ़ते चलिए, आगे बढ़ते चलिए, यहाँ से आ गया थ्री पी सिक्स, यहाँ लिखिए थ्री पी सिक्स, यहाँ से आगे बढ़िए फोर एस टू, तो यहाँ तक हो गया फोर एस टू। यहाँ तक तो आपने ट्वेंटी में भी लिखा है, अभी जो बीस तक लिखा था आपने उसमें बीस तक लिखा गया है। अब आगे बढ़िएगा यहाँ से फोर एस टू से, तो अब यहाँ फोर एस टू है, यहाँ से अब चलना शुरू करेंगे, इस तरह से घूमना शुरू करेंगे और इस लाइन पर आके क्या मिलेगा, थ्री डी टेन। तो यहाँ क्या लिखेंगे, थ्री डी टेन। लेकिन पहले यहाँ समझ लेंगे कितना मेरा पूर रहा है। बीस तक तो पूर ही चुका था, ये तो ट्वेंटी तक लिख ही चुके थे। देखिए दो दो चार, छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह, दो बीस दस तीस, तो ये जो है हमारा जिंक का हो गया। इस तरह से जो है आप जिसका भी, जिस भी एलिमेंट का आप लिखना चाहें आप बहुत ही आसानी तरीके से लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक उदाहरण में है ब्रोमीन पैंतीस, है ना, ब्रोमीन थर्टी फाइव है, इसको लिखिएगा तो इसमें क्या होगा, यहाँ तक तो तीस तक तो सेम हो जाएगा, है ना। ये देखिए थ्री डी टेन यहाँ पर आया था ना, तो यहाँ तक हम लोग यहाँ तक तो लिख ही चुके हैं, तो यहाँ तक सेम टू सेम आएगा, तो हम यहाँ सेम बना देते हैं कि सब जो है डिट्टो आ जाएगा, है ना। फिर अब यहाँ से जो आगे बढ़िएगा तो यहाँ फोर पी टू हो जाएगा, यहाँ चूंकि थर्टी फाइव चाहिए तो यहाँ थर्टी तक हो गया है, इसी में सिर्फ जो है हमको क्या मिला देना है, ये जो फोर पी था यहाँ पर फोर पी फाइव कर देंगे, चूंकि यह जो है पूरा तीस तक हो चुका था और यहाँ पाँच अलग से दे दिए, तीस पाँच पैंतीस ब्रोमीन का क्लियर हो गया। इस तरह से आप जिसका भी लिखना चाहें उसका लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए अब है क्लोरीन सत्रह पर है, क्लोरीन को लिखेंगे, देखिए one S two two S two ऐसा ही चलेगा, वन एस टू, फिर इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ेंगे ऐसे ऐसे टू एस टू, है ना, टू एस टू, फिर देखिए यहाँ से इस लाइन को पकड़िए आगे two P six, two P six, फिर यहाँ से आगे बढ़िए three S two, कितना हो गया, दो दो चार छः चार दस दो बारह, यहाँ तक बारह हुआ है। फिर आगे बढ़िए बारह, और यहाँ कितना है थ्री पी सिक्स, यहाँ थ्री पी फाइव कर दिए, बारह पाँच सत्रह, दो दो चार छः चार दस दो बारह पाँच सत्रह, और यह जो है क्लोरीन का हो गया। इस तरह से आप किसी भी एलिमेंट का जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। इसमें क्या होता है, one S two, two S two, उसके बाद यहाँ शुरू कर देता है बच्चा three S two three P, यही गलत होता है। आपको इस चीज को पकड़ना है, जो लाइन आपने बनाया है one S two, two S two, और इस लाइन की जो चाल है, जो इसकी जो जिस तरह से जो इसका डायरेक्शन है, उस डायरेक्शन को आपको सही से पकड़ना है, और फिर कहीं दिक्कत नहीं, आपको जितना भी बड़ा एलिमेंट लिखना हो आप लिख देंगे। हाँ, ये है आपका जो अफबाऊ का नियम था, उसको हमने आपके सामने रख दिया। इसमें सबसे मेन खास बात यही होती है कि पहले जो निम्न स्तर की कक्षाएं हैं, निम्न ऊर्जा स्तर की जो कक्षाएं हैं, पहले उसको भरी जाती है, फिर उससे जो अधिक ऊर्जा स्तर की कक्षाएं होती है फिर उसको भरी जाती है। मतलब बढ़ते क्रम में पहले छोटा बढ़ाएगा, फिर, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे ऐसे करके जो है वो भरी जाती है। ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यही इसी चीज़ को दर्शाता है। इसमें जो तीन नंबर और चार नंबर नियम है, है ना, वास्तव में यह नियम किसी परमाणु के विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन के भरने के क्रम को निर्धारित करता है। और चार और पांच जो है इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में ऊर्जा स्तर को बढ़ते क्रम प्रवेश करते हैं। और पांचवा अर्थात इलेक्ट्रॉन पहले निम्न ऊर्जा स्तर वाले कक्षा में प्रवेश करते हैं, उसके बाद क्रमशः बढ़ते उच्च ऊर्जा वाले स्तर के कक्षाओं में प्रवेश करते हैं। ठीक है, आज यही वीडियो को एंड करते हैं। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।